हेलो एवरीवन, नमस्कार, जय हिंद। मैं rohit kumar आपका स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बड़े एजुकेशन चैनल wifistudy which part Unacademy। कि सुबह साढ़े छह बज चुके हैं, GK एक नज़र में आपका स्वागत है आपका रोहित सर का। और आज मैं आपको GK एक नज़र में बिल्कुल जो वर्ष के चुनिंदा जो दिवस हैं, डे हैं, इंपॉर्टेंट डेज है, उसके बारे में बात करेंगे कि क्यों मनाया जाता है। आप तो जानते हो कि सर ये मनाया जाता है, बट क्यों, वाई, क्यों मनाया जाता है, ये भी सवाल कभी कभी पूछता है, तो वही चर्चा करेंगे आज। तो अगर आप रेगुलर देखते हैं तो कमेंट जरूर करिएगा आज वाले वीडियो के नीचे, सर मैं रेगुलर देखता हूं। भाई शेयर कर दिया करो, तभी तो पता चलेगा और लोगों के पास पहुंच जाए। कहा, कहा जाता है सर विद्या ही एक ऐसी चीज है जितना हम फैलाएं, जितना बांटें, उतना ही बढ़ता है हमारे। और क्लास शुरू करने के पहले छोटा सा इंफॉर्मेशन है बच्चों कि आपको देखो आज फ्राइडे है और कल सैटरडे, यानी कल से ही आपको दो बैच देखने को मिल रहे हैं एसएससी और रेलवे में। आप पढ़ते हो, बिल्कुल पढ़ाई करिए, तैयारी करिए, लेकिन एक बार मेरी मेरी बात सोचना कि जो आप क्वेश्चन से याद करते हो, क्वेश्चन कितने दिन तक याद रहता है? याद रहता है क्या क्वेश्चन? अगर वो सवाल आता है तो ठीक है ना, तो फिर हम बिल्कुल क्लीन बोल्ड हो जाते हैं। मेरा कहना है कि सर एक बार पूरा सिलेबस, चाहे मैथ हो, रीजनिंग हो, इंग्लिश हो, जीके जीएस हो, पूरा सिलेबस एक बार जरूर पढ़िए और ऐसा नोट्स बनाइए कि लास्ट समय में एग्जाम के पहले हम अच्छे तरीके से उसे रिवीजन कर पाए। और नहीं समझ में आता है तो फिर हम लोग है ना भाई, जुड़ो ना अनअकैडमी पे, स्पेशल क्लास भी मिलता है आपको यहाँ एक ग्यारह बजे, ग्यारह बजकर पाँच मिनट सुबह, five thirty five P M evening, और फिर रात दस बजकर पाँच मिनट पे, दस बजकर पाँच मिनट पे तो आप ज्वाइन कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है बच्चे। और इस सैटरडे को फाउंडेशन कोर्स आ रहा है ज्योग्राफी का, आठ अगस्त से चार बजे टाइमिंग, और दूसरी railway general science chapter wise through MCQs for railway exam, ये भी आठ अगस्त से और दोपहर दो बजे। तो दोनों सब्सक्रिप्शन में ज्वाइन करने के लिए बस रेफरल कोड हमारा B A B A one zero Baba ten याद रखना, हमारी गारंटी है जीएस की। और साथ ही साथ मैं ये सजेस्ट कर दूंगा आपको कि कौन कौन से एजुकेटर आपके लिए बेनिफिट हैं, ठीक है। तो कैसे ज्वाइन करना है स्पेशल क्लास सर, कैसे सब्सक्रिप्शन लेना है, सबसे सिंपल तरीका करना क्या है, सबसे पहले अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करना, डाउनलोड करने के बाद उसे ओपन कर लेना गूगल प्ले स्टोर से, फिर मोबाइल नंबर फिट करना या गेट ओटीपी पे जाना, वैलिड नंबर देना, यह हमेशा याद रखना। इसके बाद फिर अपना गोल सेलेक्ट करना, यहाँ पे देख लो जैसे ये तीन डंडी बनी है, यहाँ पे क्लिक करोगे ये खुल कर आ जाएगा। तो जो गोल सेलेक्ट करोगे एसएससी एग्जाम, क्योंकि एसएससी में जुड़ना है हमें, जैसे एसएससी एग्जाम सेलेक्ट किए गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद पूछेगा कितने मंथ का, तो मैं हमेशा कहता हूँ कम से कम बारह महीने, क्योंकि सब चारों सब्जेक्ट को पढ़ने के बाद प्री मेंस कवर कैसे करेंगे, कम से कम बारह महीने। और अगर चौबीस महीने जुड़ते हो तो आपके लिए एसएससी के सारे एग्जाम सारे एग्जाम कवर होंगे। जैसे हम सिलेक्ट किए मंथ, फिर कहेगा Have any referral code? तो बिल्कुल बिल्कुल यस, यहाँ पे डालना बाबा टेन, अप्लाई करना, 6000 से घटकर सीधा चौवन सौ दिखेगा एक साल का, 600 का डिस्काउंट है। और अगर, अगर आपके पास कुछ कॉइन्स हैं तो वो भी रिडीम कर सकते हो। कैसे पेमेंट करें? बिल्कुल आसान तरीका sir, credit card debit card जो भी होगा पेमेंट कर सकते हो। क्रेडिट कार्ड में ईएमआई का ऑप्शन है और डेबिट कार्ड में आप एक बार वन टाइम पेमेंट है। बस रेफरल कोड BABA10 याद रखना, बाबा टेन। ठीक है बच्चे, आइए देखते हैं जीके की नजर में क्या देखना है आज। इंपॉर्टेंट डे, महत्वपूर्ण दिवस। जैसे कि आपको पता है 12 जनवरी को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं नेशनल यूथ डे। क्यों? स्वामी विवेकानंद का जन्मदिन या जन्म दिवस। तो जहां 12 जनवरी से राष्ट्रीय युवा दिवस, 12 अगस्त से हम सेलिब्रेट करते हैं international youth day. International youth day, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस। दोनों को याद करना, कंपेयर करके भूलोगे नहीं। 15 जनवरी आर्मी डे क्यों मनाते हैं? क्योंकि फील्ड मार्शल के एम करियप्पा ने इसी दिन उन्नीस सौ उनचास में अंग्रेजों से सेना की कमान संभाली थी, इसीलिए हम 15 जनवरी को आर्मी डे सेलिब्रेट करते हैं। 25 जनवरी नेशनल वोटर्स डे, राष्ट्रीय मतदाता दिवस। क्यों? क्योंकि 25 जनवरी 1950 को चुनाव आयोग की स्थापना की गई थी, इसीलिए हम मनाते हैं मतदाता दिवस 25 जनवरी को। कितना आसान है याद रखना। फिर अब देखो 30 जनवरी शहीद दिवस क्यों मनाते हैं? गांधी जी का शहादत दिवस है। आपको याद होगा 30 जनवरी 1948 में दिल्ली के बिड़ला हाउस में इनकी हत्या कर दी गई थी। और इसी 30 जनवरी को हम कुष्ठ निवारण दिवस भी सेलिब्रेट करते हैं, मनाते हैं। 28 फरवरी की बात करें राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, नेशनल साइंस डे। 1928 में रमन इफेक्ट की खोज सीवी रमन ने की थी, इसीलिए 1930 में इन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। 8 मार्च की बात करें अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, इंटरनेशनल वीमेन्स डे कब मनाते हैं बच्चे? 8 मार्च सेलिब्रेट करते हैं। और अगर 7 अप्रैल की बात करें तो वर्ल्ड हेल्थ डे, विश्व स्वास्थ्य दिवस क्यों मनाते हैं सर इसको? क्योंकि बच्चे 1948 में इसी दिन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का गठन किया था और पहला स्वास्थ्य दिवस 1950 में मनाया गया था। देखो कितना बढ़िया याद रखने का तरीका है। हम मनाते हैं ये तो पता है, क्यों मनाते हैं नहीं पता है, तो ये जानकारी भी आपके लिए बिल्कुल बेनिफिट होगा। 1 मई अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस, 8 मई को इंटरनेशनल रेड क्रॉस डे। 1 मई और 31 मई को याद रखना बहुत आसान है। 31 मई को anti tobacco day, anti tobacco day.
एक मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस, पैसा मिला एक महीने बिल्कुल तंबाकू वंबाकू खा के खर्च कर दिए, इसीलिए कहा कि भाई लास्ट महीने के लास्ट में एंटी टोबैको डे हम लोग सेलिब्रेट करेंगे। तो एंटी टोबैको डे और एक मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस। आठ मई को अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस दिवस। पांच जून वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे, विश्व पर्यावरण दिवस, और इक्कीस जून को इंटरनेशनल योगा डे। क्यों? क्योंकि इक्कीस जून को उत्तरी गोलार्ध में दिन सबसे बड़ी होती है, सबसे बड़ी होती है दिन उत्तरी गोलार्ध में, ठीक है। ग्यारह जुलाई वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, विश्व जनसंख्या दिवस। छह अगस्त यानी जो कल बीता, छह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को हिरोशिमा डे और नौ अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को नागासाकी डे, नागासाकी डे याद रखना, ठीक है। उनतीस अगस्त नेशनल स्पोर्ट्स डे, राष्ट्रीय खेल दिवस। क्यों? क्योंकि ध्यानचंद का जन्मदिन उन्नीस सौ पांच में उनतीस अगस्त को ही हुआ था। हॉकी के जादूगर कहे जाते हैं ये। पांच सितंबर शिक्षक दिवस, डॉक्टर राधा कृष्णन का जन्मदिन। और यहीं पे एक महीने के बाद अगर मैं पांच अक्टूबर की बात करूं तो international teacher day, international teacher day, यानी एक महीने में आप राष्ट्रीय से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंच जाते हो, इतने बढ़िया आपने पढ़ाई करी है, तो याद रहेगा। आठ सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, इंटरनेशनल लिटरेसी डे। चौदह सितंबर हिंदी दिवस। क्यों? क्योंकि उन्नीस सौ उनचास में इसी दिन यानी चौदह सितंबर को ही संविधान सभा द्वारा हिंदी को आधिकारिक भाषा का दर्जा प्रदान किया गया था, दिया गया था। दो अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, क्योंकि गांधी जी का जन्मदिन, और दो अक्टूबर को शास्त्री जी का भी जन्म है। अब आपके लिए कमेंट बॉक्स में बताना है कि शास्त्री जी का जन्म किस वर्ष और कहां हुआ था, किस वर्ष और कहां हुआ था, ठीक है। ग्यारह नवंबर नेशनल एजुकेशन डे, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। क्यों मनाते हैं? भारत के पहले शिक्षा मंत्री श्री मौलाना अबुल कलाम आजाद अठारह सौ अट्ठासी का जन्मदिन था, इसीलिए हम लोग राष्ट्रीय शिक्षा दिवस सेलिब्रेट करते हैं। छब्बीस नवंबर संविधान दिवस भारत के लिए, तो भारत का संविधान इसी दिन उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था, ठीक है। दस दिसंबर ह्यूमन राइट्स डे, मानवाधिकार दिवस। तो universal declaration of human rights was proclaimed and adopted on this day in 1948। दस दिसंबर को मानवाधिकार दिवस मनाते हैं हर साल। क्यों? क्योंकि उन्नीस सौ अड़तालीस में इसी दिन मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा की गई और इसे अपनाया गया था। सोलह दिसंबर विजय दिवस। क्यों? उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाक युद्ध में पाकिस्तान पर भारत की जीत का निशान सेलिब्रेट करने के लिए हम लोग विजय दिवस सेलिब्रेट करते हैं। कब मनाते बच्चे? सोलह दिसंबर को, याद रखना, ठीक है। विजय दिवस या पच्चीस दिसंबर गुड गवर्नेंस डे, सुशासन दिवस क्यों मनाते हैं? क्योंकि अटल बिहारी वाजपेयी का जन्मदिन, इसीलिए हम लोग गुड गवर्नेंस डे, सुशासन दिवस सेलिब्रेट करते हैं, मनाते हैं। तो ये था आज important day of the year, वर्ष के बहुत महत्वपूर्ण दिवस क्यों मनाते हैं ये भी आपने देखा। For Unacademy subscription, all Unacademy subscription यानी सभी अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आप बाबा को याद रख सकते हो, बाबा टेन यूज कर सकते हो, जिनमें से आपको दस परसेंट का रिबेट मिलेगा, चाहे आप जिस भी एग्जाम की तैयारी करते हो। ठीक है बच्चे, अगर ये सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना सेशन को, और कमेंट जरूर करना, ताकि आपके कमेंट्स बहुत वैल्यूएबल हैं। ठीक है, अगर आप पहली बार जुड़े हैं चैनल में तो सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। मिलते हैं नए सेशन में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया, जय हिंद।